नमस्कार दोस्तों, मैं रतन सिंह, मेरा यूट्यूब चैनल Jai Kisan HP में आप सब दोस्तों का स्वागत है। सबसे पहले मैं आप सब दोस्तों का धन्यवाद करता हूं। आप सब दोस्तों ने मुझे बहुत सारा प्यार दिया और आगे भी मैं आप लोगों से ऐसा ही प्यार चाहूँगा। मेरे आज जो subscriber बने हुए हैं, आप सब मेरे जो भी वीडियो देखते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि आप लोगों ने, मैंने इसीलिए मैं आप सब का धन्यवाद करने के लिए वीडियो बना रहा हूँ। आज दोस्तों तारीख है पंद्रह अप्रैल। तो आजकल सेब की भरपूर फ्लावरिंग है, तो मैं सोचा चलो थोड़ा सा फ्लावरिंग का भी देख देखते हैं कि क्या ये रहता है। तो इसका सोलह, सत्रह, अठारह अप्रैल को मौसम विभाग ने मौसम ख़राब होने की चेतावनी दी हुई है। तो मैं सोच रहा हूँ कि चलो अभी थोड़ा सा पंद्रह तारीख को वीडियो बनाऊंगा, उसके बाद मैं अभी बगीचे में फ्लावरिंग का भी बताऊंगा जो हमारे भरपूर फ्लावरिंग है, और उसके बाद मैं अठारह तारीख के आसपास मैं दोबारा से वीडियो बनाऊंगा जो बारिश आएगी सोलह, सत्रह, अठारह को, वो कितना नुकसान करती है। तो इसलिए मैं ये एक वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा और इसमें हमारे लिए कितना नुकसान होगा जो फ्लावरिंग बगीचे वाले हैं, तो एक उसके लिए मैं एक बागवानों के लिए ये बारिश वरदान है या नुकसान है, ये इसके लिए मैं आपके साथ एक वीडियो शेयर करूँगा। तो दोस्तों आ, हमारे जो बागवान भाई हैं तो बहुत कईयों के तो बहुत अच्छी सेटिंग आई है, खासकर जो जिनके फ्लावरिंग आजकल हो गई है, जो पंद्रह तारीख से पहले जिनकी सेटिंग हो गई, फ्लावरिंग पेटरफाल हो गया, तो उनके तो बहुत अच्छी रिपोर्ट आ रही है। पर जिनकी अभी जैसे पंद्रह तारीख के आसपास जिनकी भरपूर फ्लावरिंग है, उनके लिए ये मौसम बहुत ही ख़तरनाक होगा और ये बारिश उनके लिए बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक होगी। इसके लिए मैं यही बोलूँगा कि जितने भी अपने किसान भाई हैं जिनकी अभी भरपूर फ्लावरिंग आने वाली है या पिंक बर्ड है भी, तो वो पॉलिनेशन के लिए जोर दें। उनके लिए जिनके पास नहीं है, कम है पॉलिनेशन जिन बगीचों में, उन पेड़ों में गुलदस्ते लगा करके पॉलिनेशन की काम करें वो अपने बगीचों में। तो मैं अभी थोड़ी देर में बगीचे में जा करके फूल का एक वीडियो बनाऊंगा इसके साथ, और उसके बाद बारिश के बाद का वो देखूंगा कि उसमें कितना नुकसान हुआ या उसके लिए मैं अठारह तारीख के बाद का वीडियो बनाऊंगा।
दोस्तों, हम इस वक्त अपने बगीचे में पहुंच गए हैं। आप देख सकते हैं पौधों में कितनी फ्लावरिंग है, बहुत काफ़ी फ्लावरिंग, फूल ही फूल, हर जगह फूल ही फूल। पर हमारी फ्लावरिंग में थोड़ी सी दिक्कत ये आ गई कि हमारी फ्लावरिंग थोड़ी सी लेट हो गई, क्योंकि कल परसों चौथ बारिश है और अगर इस बारिश में नुकसान हुआ तो उसकी भरपाई करना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। और इसके लिए एक सबसे बड़ी कमी ये रही कि अगर इस साल मैंने टी एस ओ के साथ डोरमैक्स नहीं किया, अगर मैं चार लीटर टी एस ओ के साथ दो लीटर डोरमैक्स डालता या डेढ़ लीटर डोरमैक्स डालता तो शायद इस बार फ्लावरिंग जल्दी आती और बहुत अच्छी बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता। मैं देख रहा हूँ आप आप लोग मधुमक्खियों की आवाज़ नहीं सुन सकते, लेकिन मधुमक्खियाँ इतनी है बहुत ज़्यादा, इसमें बहुत घूम रही हैं और फ्लावरिंग भी बहुत अच्छी है इस बार। पर मुझे लग रहा है डर ये है कि अगर बारिश होती है और जो पहले वाली है तो चलो टिक भी जाएगी जिसका पेटरफाल होने वाला है, पर जो बीच की फ्लावर, दूसरी फ्लावरिंग और तीसरी फ्लावरिंग, ये नुकसान होगा।
चारों तरफ फूल ही फूल नज़र आ रहे हैं। इस बार वैसे तो नाशपाती तो बहुत है, बम्पर है। सेब की जो हाइट है, लो हाइट वालों के लिए उनकी तो बहुत अच्छी सेटिंग है। खासकर दिक्कत अब उन्हीं के लिए है जिनकी फ्लावरिंग लगभग सोलह सतारह तारीख के के आसपास भरपूर फ्लावरिंग है, उनके लिए ये नुकसान है। और हाइट वालों के लिए भी मेरे भाइयों, उनके लिए सबसे ज़्यादा नुकसान है जिनके लिए बर्फ़ आने की सबसे ज़्यादा खतरा है। अगर बर्फ़ आ गया तो वो सबसे ज़्यादा नुकसान करेगा और उससे हमारे लड़ने का तो कोई उपाय तो है नहीं दोस्तों, हम कुछ कर भी नहीं सकते हैं। आप देख सकते हैं हर जगह फूल ही फूल नज़र आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा फूल ही फूल। दुख ये होगा कि अगर बारिश आती है तो वो हमारा बहुत ज़्यादा नुकसान करेगी। चलो दोस्तों, तब तक के लिए धन्यवाद आपका। मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और बेल आइकन ज़रूर दबाएं दोस्तों। और आपका फिर से एक बार सभी दोस्तों का, भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद। आप मेरी वीडियो को ऐसे ही पसंद करते रहें, लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।